की बात करता हूँ तो ये हमें कंपनी फिटेड ही मिल जाती है और भी हम इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है, फोल्डेबल। के बाद अगर मैं इसके हैंडल्स पे आता हूँ तो यहाँ पर देखिए आप इसे आपको क्रोम के साथ मिल जाते हैं। वहीं यहाँ पर हमें लोअर गार्निश देखने के लिए मिल जाती है जो कि ट्विटर उधर दो ट्विटर के साथ मिल जाता है फोर प्लस टू के साथ। हेलो भाई, मैं हूँ हनी गंगवार। भाई आप अपने सामने देख रहे हैं आज ये ग्रैंड एस यू वी M G, ये MG ASTOR है। MG ASTOR का सुपर मॉडल है ये, 2nd BASE variant. ये सुपर से भी ऊपर कहीं ज़्यादा। अगर मैं इसके फीचर्स की अभी जब बात करूंगा तो आपको पता चलेगा ये सुपर से बहुत ज़्यादा ऊपर मॉडल है। क्यों? क्योंकि इसमें जो फीचर्स आते हैं ना एकदम प्रीमियमनेस के साथ। अभी हम इसकी जब एक एक करके बात करेंगे तब आप कहेंगे हाँ इसमें क्या फीचर्स दिए हैं कंपनी ने। भाई जब हम इसे सामने से देखते हैं ना तो इतनी चौड़ा, मतलब एकदम ग्रैंड लुक देती है, क्योंकि इसकी विड्थ ही बहुत ज़्यादा है। करीब हमें अट्ठारह सौ नौ एम एम की इसमें विड्थ मिल जाती है। जब हम इसे सामने से देखते हैं तो सबसे पहले हमें इसमें सामने से इसकी ग्रिल दिखाई देती है, क्योंकि यहाँ इसमें MG की बैजिंग देखने के लिए मिलती है और यहाँ पर इसकी हमें क्रोम के साथ ग्रिल देखने के लिए मिलती है जो कि इसके लुक को काफ़ी एनहांस करती है। और वहीं ऊपर हमें बोनट के पास मॉरिस गैराज MG की बैजिंग देखने के लिए मिल जाती है। अगर फ्रंट में और देखते हैं तो नीचे की तरफ हमें इसकी प्लेट देखने के लिए मिल जाती है। वहीं अगर मैं इसकी हेडलैम्प्स की बात करता हूं तो ये हमें एल ई डी के साथ मिल जाती है। वहीं आप इस पर ये देखिए पूरा यहाँ पर हमें एल ई डी हेडलैम्प्स देखने के लिए मिल जाती हैं विद डी आर एल। यहाँ पर ये देखिए क्या फिनिश दी हुई है, कितनी प्यारी। आप इसकी हेडलाइट्स देखिए क्या कट दिए हुए हैं जो कि इसे बहुत प्रीमियमनेस देते हैं। वहीं अगर मैं इसकी फॉग लैम्प की बात करता हूँ तो ये हमें कंपनी फिटेड ही मिल जाती है। अगर सामने से और देखते हैं आपको दूर से ये इतनी बड़ी नहीं लगेगी, लेकिन जैसे जैसे आप इसके पास आएंगे ना तो आपको पता चलेगा ये कितनी बड़ी। आप इसको यहाँ से देखिए इसका बोनट कितना बड़ा है। वहीं अगर मैं इसके साइड में चलता हूँ तो साइड में आपको जो सबसे पहले चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं, सबसे पहले हम इसकी लेंथ की बात करते हैं। अगर मैं इसकी लेंथ की बात करता हूँ तो ये एक एस यू वी सेगमेंट की कार है। इसकी लेंथ हमें करीब तैंतालीस सौ तेईस four three two three M M देखने के लिए मिल जाती है, जो कि काफ़ी बढ़िया है। अगर मैं इसके टायर साइज़ की बात करता हूँ तो इसमें हमें two fifteen fifty five R seventeen seventeen inches के टायर मिल जाते हैं और अलॉय व्हील के साथ मिल जाते हैं इसमें। वहीं इसमें हमें नीचे की तरफ भी साइड मोल्डिंग देखने के लिए मिल जाती है जो कि इसे काफ़ी बढ़िया लुक देती है। अगर मैं इसके ओ आर बी एम्स की बात करता हूँ तो यहाँ पर हमें ये ध्यान से देखिए, इसमें ये एल ई डी इंडिकेटर नहीं है, ये बल्ब है यहाँ पर हेलोजन। इसके O R B M electrically adjustable है, फोल्डेबल नहीं है। मैं पहले ही बता चुका हूँ ये 2nd BASE variant है। इसके बाद अगर मैं इसके हैंडल्स पे आता हूँ तो यहाँ पर देखिए आप इसे आपको क्रोम के साथ मिल जाते हैं। वहीं यहाँ पर हमें लोअर गार्निश देखने के लिए मिल जाती है जो कि बैक तक जाती है बिल्कुल। इसमें हमें यहाँ पर फ्यूल फिलर कैप देखने के लिए मिल जाती है और वहीं ये पेट्रोल वेरियंट है तो इसमें हमें फ्यूल टैंक की कैपेसिटी अड़तालीस लीटर देखने के लिए मिलती है। अगर हम इसे साइड से देखते हैं तो ये काफ़ी ऊंची गाड़ी देखने के लिए मिलती है। अगर इसके व्हील बेस की बात करते हैं तो वही हमें पच्चीस सौ पिचासी एम एम मिल जाता है, इसीलिए इसकी रोड प्रेजेंस काफ़ी अच्छी है, भारी भरकम गाड़ी लगती है चलते हुए रोड पर। अगर मैं इसके ग्राउंड क्लियरेंस की बात करता हूं तो वो हमें दो सौ एम एम देखने के लिए मिल जाता है, इसीलिए काफ़ी ऊंची भी लगती है देखने में गाड़ी। चलिए अब इसके रियर साइड में चलते हैं। अगर हम इसके रियर में आते हैं तो सबसे पहले हमें जो पीछे की तरफ देखने के लिए मिलता है इसमें शार्क फिन एंटीना देखने के लिए मिल जाता है। वहीं यहाँ पर हमें डिफॉगर देखने के लिए मिल जाता है, वाइपर मिल जाता है इसमें। ये फिर से मैं बताना चाहूँगा, ये सेकंड बेस वेरिएंट है, हमें सेकंड बेस वेरिएंट में ही सारे फीचर्स मिल जाते हैं। अगर मैं इसकी टेल लैंप्स की बात करता हूँ, हमें एल ई डी के साथ मिल जाती हैं और बीच में हेलोजन मिल जाती है, उसमें भी कट पीस में दी हुई है जो कि इसे काफ़ी बढ़िया लुक देती है। यहाँ पर रिवर्स लाइट मिल जाती है। वहीं अगर मैं इसके नीचे बात करता हूँ तो यहाँ पर हमें रिफ्लेक्टर देखने के लिए मिल जाते हैं और इसमें तीन रियर पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं, एक यहाँ पर हमें सेकंड और यहाँ पर थर्ड देखने के लिए मिल जाता है। बैक में भी हमें नीचे की तरफ एक स्किड प्लेट देखने के लिए मिलती है। अगर इसके बूट की बात करता हूँ तो बूट यहीं से ओपन होता है, इसके M G की बैजिंग से ही। यहाँ से आप इसको ओपन कर सकते हैं इस तरह से। अगर इसमें बूट स्पेस की मैं बात करता हूँ तो हमें इसमें बूट स्पेस चार सौ अड़तालीस लीटर का देखने के लिए मिलता है। काफ़ी बढ़िया बूट स्पेस मिल जाता है। इसको यहीं से हम पकड़ के लॉक भी कर सकते हैं। फिलहाल पहले इसमें टायर साइज देखते हैं स्टेफनी का, दो सौ पंद्रह साठ आठ सोलह छोटा टायर देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर कॉस्ट कटिंग की है कंपनी ने। बारह में सत्रह इंचेस और अंदर स्टेपनी में सोलह इंचेस के टायर मिल जाता है, सोलह इंच का एक। इसको यहीं से लॉक मिल जाता है मिल जाता है हैंडल, यहाँ से पकड़ के हम इसे बंद कर सकते हैं। वहीं अगर बैक में बात करते हैं तो MG ASTOR की बैजिंग देखने के लिए मिल जाती है और यहाँ पर इसके वेरिएंट Z S की बैजिंग हमें देखने के लिए मिलती है। यहाँ पर हमें नीचे की तरफ इसमें रियर में कैमरा मिल जाता है जो कि आगे इसमें टच स्क्रीन सिस्टम दिया हुआ है टेन इंचेस का, बैक करते टाइम हेल्प करता है। ये भी स्टॉक का ही काम है, ये आफ्टर मार्केट नहीं है। चलिए अब आगे की तरफ इंटीरियर में चलते हैं इसके और देखते हैं इसमें क्या क्या मिल जाता है। जब हम इसके गेट पे पहुँचते हैं, यहाँ पर हमें कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलता है क्योंकि कीलेस एंट्री नहीं है, की से ही स्टार्ट होगी। सेकंड बेस वेरिएंट है। अगर मैं इसके डोर पर आता हूँ, सबसे पहले डोर की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको सिल्वर फिनिश देखने के लिए मिल जाती है जो कि काफ़ी प्रीमियम लुक देती है इसे। यहाँ पर हमें सेंट्रल लॉकिंग के लिए देखने के लिए मिल जाते हैं ऑप्शन। अगर मैं यहाँ पर आता हूँ तो हमें ऑल फोर पावर विंडोज के ऑप्शन मिल जाते हैं और यहाँ पर पैक के लिए लॉक करने के लिए ऑप्शन मिल जाता है विंडोज को। अगर मैं ये देखते हैं, ये कोई हार्ड टच नहीं, सॉफ्ट टच है, सब लेदर रेट है यहाँ पर, जो कि काफ़ी प्रीमियम, मतलब ये सेकंड बेस में है, आपको इतने सारे फीचर्स दिए हुए हैं, कोई टॉप लेगा ही क्यों अगर इतना सब मिल जाएगा। यहाँ पर हमें बॉटल होल्डर देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ एक स्पीकर देखने के लिए मिल जाता है। इसमें फोर प्लस टू का सेटअप है, दो स्पीकर हमें आगे मिल जाते हैं, दो पीछे मिल जाते हैं और यहाँ पर एक ट्विटर इधर और एक ट्विटर उधर, दो ट्विटर के साथ मिल जाता है फोर प्लस टू के सेटअप में। यहाँ पर आपको कुछ अधूरा अधूरा लग रहा होगा ओ आर वी एम को एडजस्ट करने के लिए, वो हमें स्विचेस यहाँ पर मिल जाते हैं, लेफ्ट राइट बीच में यहाँ पर न्यूट्रल पे आ जाएगा, ये ओ आर वी एम को एडजस्ट करने के लिए है। वहीं यहाँ पर हमें हेडलाइट लेवलर देखने के लिए मिल जाता है। वहीं अगर मैं इसकी ड्राइविंग सीट की बात करता हूँ तो ये हमें हाइट एडजस्टमेंट फीचर के साथ मिल जाती है और रिक्लाइन एंकल के साथ तो है ही। बाकी इसमें अंदर चलते हैं, इसकी की दिखा देता हूँ मैं आपको पहले। अगर हम की की बात करते हैं तो इसकी नॉर्मल फ्लिप की हमें देखने के लिए मिल जाती है, लॉक के लिए, अनलॉक के लिए यहाँ पर पुश इसे होल्ड करके रखेंगे तो इसका बूट ओपन हो जाता है। चलिए की अभी इंसर्ट करते हैं और देखते हैं गाड़ी में अंदर। अगर मैं इसमें सामने बात करता हूँ तो यहाँ पर हमें एसी वेंट ग्लॉसी फिनिश में देखने के लिए मिलता है, ब्लैक ग्लॉसी और सामने सिल्वर फिनिश, जो कि इसे बहुत बढ़िया लुक देता है। यहाँ पर आप सामने देखिए, ओ भाई ये भी आपको लेदराइट मिलता है, सामने भी कोई आपको हार्ड टच नहीं है, सब सॉफ्ट टच लेदर में है। यहाँ पर भी आपको सब लेदर में देखने के लिए मिल जाता है। वहीं पर ये साइड में आपको राउंड में एसी वेंट देखने के लिए मिलते हैं, वहीं बीच में इस तरह से फिनिश में आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। चलिए पहले इसके स्विच को ऑफ करते हैं, बाकी बातें करते हैं। अगर मैं इसके स्टीयरिंग की बात करता हूँ तो स्टीयरिंग हमें केवल इसमें टिल्टेड मिलता है, टेलीस्कोपिक नहीं मिलता है। I R V M की बात करता हूँ तो इसमें हमें डे नाइट के साथ मिल जाता है, कोई भी ऑटो I R V M देखने के लिए नहीं मिलता है। अगर यहाँ पर बात करता हूँ टिकट होल्डर नहीं, सादा देखने के लिए मिल जाता है, इधर भी ये सादा मिल जाता है। वैसे वैनिटी मिरर दे देना चाहिए था, सभी कुछ तो दे दिया, कुछ छोड़ा तो है नहीं लोगों ने। अगर यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर हमें स्पीकर में माइक मिल जाता है क्योंकि इसमें वॉइस कॉलिंग फीचर है। बाकी यहाँ पर लाइट को ऑन ऑफ करने के लिए स्विच मिल जाते हैं। यहाँ पर हमें ये एयरबैग की कंडीशन बताता है कि एयरबैग ऑन है या ऑफ है। अगर यहाँ पर आते हैं तो हमें हैजार्ड टिकटॉक टिकटॉक का ऑप्शन मिल जाता है अपना। फिर इसमें नीचे आते हैं तो हमें टेन इंचेस का टच स्क्रीन मिल जाती है M G के साथ स्टार्टिंग M G का ही स्टॉक का ही काम है क्योंकि इसे ओपन होने देते हैं। फिर इसकी बात करते हैं हम। अगर मैं इसमें बात करता हूँ हमें ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल देखने के लिए मिलता है, वो भी हमें टच से इसी से कंट्रोल करना है। देखिए मैं यहाँ पर इसमें आऊँगा इस तरह से, देखिए यहाँ से हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं, मोड्स को चेंज कर सकते हैं, ऑटो, ए सी सब कुछ यहीं से कंट्रोल हो सकता है। और भाई ये सेकंड बेस वेरिएंट में आपको एयर प्योरीफायर भी मिल रहा है। मतलब यहाँ पे एयर प्योरीफायर करके आपके अगर कोई भी पॉल्यूशन कुछ हो गया है या फिर किसी ने स्मोकिंग कर ली है तो उसको आप सही कर सकते हैं एयर प्योरीफायर को ऑन करके। बिल्कुल सेकंड बेस वेरिएंट में इतनी सारी चीजें मिल रही हैं आपको। अगर नीचे मैं इसमें बात करता हूँ तो यहाँ पर आपको होम का बटन मिल जाता है, यहाँ पर फ्रंट रियर डिफॉगर के ऑप्शन मिल जाते हैं, टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए मिल जाता है। नीचे आपको एक ये बारह वोल्ट एक सौ बीस वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है। यहाँ पर आपको यू एस बी के लिए और चार्जिंग के लिए पॉइंट मिल जाते हैं। वहीं यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस आपको यहाँ पर मिल जाता है। आपको यहाँ पर ये ऐसा नहीं है यहाँ पर क्लोज है, ये बिल्कुल एक तरह से पकड़ने के लिए दिया हुआ है। इधर तो क्लोज कर दिया है इसे, बट यहाँ पर जिससे कि आप इजीली चढ़ सकें, ये भी सब हमें सॉफ्ट टच में देखने के लिए मिलता है। अगर इसके गियर की बात करता है तो फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन में इसका रिवर्स गियर कैसे डलता है, इसका रिवर्स गियर उठा के नहीं, लीवर इसको नीचे दबा के इस तरह से रिवर्स डल जाता है। इसमें यहाँ पे इसके कैमरे की क्वालिटी भी देख सकते हैं इसमें। बाकी हम अगर पीछे आते हैं तो यहाँ पर अगर टॉप मॉडल में जाएंगे तो वायरलेस चार्जिंग का ये प्लेस मिल जाता है हमें यहाँ पर, लेकिन अभी ये सेकंड बेस वेरिएंट है तो इसमें वायरलेस चार्जिंग नहीं आती है। साइड में आता हूँ तो आर्मरेस्ट देखने के लिए मिल जाता है जो कि हमें सॉफ्ट टच देखने के लिए मिलता है। वहीं आर्मरेस्ट में स्पेस की बात करते हैं तो अच्छा खासा स्पेस देखने के लिए मिल जाता है इसमें हमें। अगर मैं इसमें स्टीयरिंग की बात करूँ तो इस लेदर रेट हमें लेदर कवर्ड मिलता है, ये भी कंपनी से ही मिलता है करा हुआ। हम इसके एम I D को में यहाँ पर हमें स्पीडोमीटर मिल जाता है, इधर हमें आर पी एम के लिए मिल जाता है, आठ हज़ार आर पी एम तक दिया हुआ है। यहाँ पर हमें फ्यूल गेज मिल जाता है और यहाँ पर हमें टेम्परेचर गेज मिल जाता है। यहाँ पर आपकी करंट स्पीड शो होता है, नीचे ऑडोमीटर देखने के लिए मिल जाता है और हम एम I D के फंक्शंस को यहाँ से चेंज कर सकते हैं इस तरह। बाकी अगर मैं इसमें बात करता हूँ, हमें जो हेडलाइट्स मिलती हैं वो ऑटोमेटिक मिलती हैं और यहाँ पर रिवर्स प्रोपोर्शन में दिए हुए हैं। हमें गाड़ियों में क्या होता है, राइट साइड में हेडलाइट के लिए ऑप्शन मिलता है, इसमें लेफ्ट साइड में मिलता है। वहीं वाइपर के लिए हमको राइट साइड में इसमें मिल जाता है ऑप्शन। ठीक है, चलिए अब पीछे चलते हैं और गाड़ी में देखते हैं क्या क्या मिलता है हमें। अंडर थाई सपोर्ट की बात करते हैं, अपने तरीके से देखते हैं, इसमें बहुत बढ़िया अंडर थाई सपोर्ट देखने के लिए मिल जाता है हमें गाड़ी में। बाकी इसमें आप चलते हैं पीछे बैक साइड। अगर बैक साइड में मैं आता हूँ सेम वही कंडीशन, यहाँ पर भी आपको सॉफ्ट टच देखने के लिए मिल जाता है, सिल्वर फिनिश देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पर क्रोम हैंडल्स देखने के लिए मिलते हैं जो कि इसको काफ़ी एनहांस करते हैं इसके लुक को। यहीं पर डोर में हमें स्पीकर देखने के लिए मिल जाता है और वाटर होल्डर देखने के लिए मिल जाता है। कि सीट को देखते हैं, बीच में आर्म रेस्ट भी है, लेकिन इसकी सीट का अंडर थाई सपोर्ट मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है। देखते हैं, हाँ, थोड़ा सा कम है, बैठ कर देखते हैं दिक्कत है या फिर सही है। नहीं, आपको बैठने पर भी फील होगा इसमें कि इसका थोड़ा सा अंडर थाई सपोर्ट जो है ना कम है यहाँ। आगे तो बहुत बढ़िया दिया हुआ है, लेकिन पीछे इतना अच्छा नहीं है अंडर थाई सपोर्ट। बीच में आपको आर्म रेस्ट देखने के लिए मिल जाता है, जिसमें आपको कप होल्डर भी मिल जाता है देखने के लिए। अगर मैं रेयर में बात करता हूँ, हमें रेयर ए सी वेंट देखने के लिए मिल जाते हैं और दो चार्जिंग पिन के लिए यहाँ पे यू एस बी पोर्ट मिल जाते हैं। बीच में आपको कोई भी कैबिन लाइट नहीं मिलेगी, कैबिन लाइट आपको आगे ही मिलती है यहाँ। और आगे की अगर हेडरेस्ट की मैं बात करता हूँ, भूल गया था आगे बताना है इसको, यहाँ पर देख लेते हैं। दोनों एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने के लिए मिलते हैं हमें आगे की तरफ, और पीछे की तरफ भी हमें यहाँ पर एडजस्टेबल हेडरेस्ट ही देखने के लिए मिलते हैं। चलिए इसके बोनट को ओपन करते हैं, इंजन को देखते हैं। बाकी आपको बोनट को ओपन करने का ऑप्शन यहाँ से मिल जाता है, वहीं पर फ्यूल टैंक को ओपन करने का ऑप्शन यहाँ से मिल जाता है। अगर इसमें इंजन की बात करते हैं तो हमें पंद्रह सौ सी सी का इंजन मिल जाता है, पेट्रोल इंजन, जो कि हमें करीब एक सौ आठ बी एच पी की पावर और एक सौ चवालीस एन एम का टॉर्क देता है। ये फोर सिलेंडर इंजन मिल जाता है इसमें, लेकिन इसमें कोई डीजल ऑप्शन नहीं आता, हमें सारे पेट्रोल में ही ऑप्शन मिलते हैं। और पेट्रोल आज के टाइम में कितना महंगा है हर व्यक्ति जानता है। इसका एवरेज की अगर हम बात करते हैं तो लोकल में आपको वही मिलता है सात से आठ, जो कि व्यक्ति की जेब पर बहुत भारी पड़ता है। इसमें सामने से हम देखते हैं तो इसमें सामने हमें दो रूफ रेल्स देखने के लिए मिल जाती हैं सिल्वर कलर में, जो कि इसका स्टॉक का ही काम है, हमें कंपनी फिटेड ही देखने के लिए मिलती है। बाकी अगर मैं इसके प्राइस की बात करता हूँ, इसका एक्स शोरूम प्राइस करीब बारह लाख छह हजार रुपये है। वहीं ऑन रोड आते आते लगभग साढ़े तेरह से चौदह लाख की पड़ती है। अगर हम इसके फीचर्स की बात करें, इसमें आपको ऑटो हेडलाइट्स एल ई डी के साथ मिल रही हैं, वहीं आपको इसमें दस इंच का म्यूजिक सिस्टम मिल रहा है, एप्पल कारप्ले एंड्रॉयड ऑटो के साथ मिल रहा है, जबकि एक 2nd BASE variant है। 2nd BASE में इतना सब मिलना, उसके बाद भी लोग फिर टॉप लेंगे ही क्यों अगर लोगों को इतना सब कुछ 2nd BASE variant में ही मिलेगा तो। ठीक है, बाकी वीडियो को समराइज़ करते हैं। आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपना सपोर्ट देते रहें।